Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ, मैं लव लाइफ पर रीडिंग करूँगी। आज मेरा कोई टॉपिक नहीं है, मैं आपके लिए लव प्रिडिक्शन लेकर आई हूँ और जो भी आपकी लव लाइफ से रिलेटेड कार्ड्स आएंगे मैं आपको बताऊंगी डिटेल में क्या मीनिंग है, क्या मैसेज आप तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है। आ, वैसे अभी आपके पास ये रीडिंग पहुंची है तो डेफिनेटली आपको टाइटल तो मिल गया होगा, क्योंकि मैं रीडिंग ख़त्म करने के बाद जो मेन मैसेज निकल कर आएगा मैं वही टाइटल रखूँगी रीडिंग में। तो देखते हैं कि क्या आने वाला है आप लोगों के लिए, आपका लव प्रिडिक्शन कैसा होने वाला है, आपकी लाइफ में क्या आने वाला है, आपकी लव लाइफ में स्पेशली। तो जो भी आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। शुरू करने से पहले गाइज आप सभी को बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. अगर रीडिंग पूरी मैच हो जाती है तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज जो पार्ट आपके साथ रेजोनेट करता है आप उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कर दीजिए। Okay, we have justice card here और ये रीडिंग टाइमलेस भी है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। Justice in the beginning and Knight of Cups. Yes, beautiful cards हैं गाइस दोनों ही। We have Three of Cups and we have Queen of Wands. Okay, Queen of Wands. Hmm. Five of Pentacles. Tower. Two of Wands. The Hierophant. Four of Cups. Three of Pentacles. Seven of Pentacles. Hmm. Delay दिख रहा है यहाँ पर आपकी लव लाइफ में। सबसे पहली बात तो मैं बता दूं, आपकी, आप में से बहुत सारे लोगों की लाइफ में अभी डिले है। आप जस्टिस मांगते हैं डिवाइन से, हर, हर दिन प्रेयर करते हो कि आपको जस्टिस मिले, लेकिन जस्टिस मिलता उन्हीं को है जो अपने सारे जो काम होते हैं जो उनको मिले हैं इस, इस लाइफ टाइम में, वो, वो पूरे कर ले, तभी तो जस्टिस मिलेगा ना। और हर किसी को जो रिवॉर्ड मिलना है या जस्टिस मिलना है वो उनका टास्क जब तक कंप्लीट नहीं होगा तो कैसे मिल जाएगा। तो अभी आप प्रोसेस में ही हो, अभी आप प्रोसेस में दिख रहे हो, अगर आपको अपनी लव लाइफ में जस्टिस चाहिए तो आपको सबसे पहले अपने सारे काम पूरे करने पड़ेंगे। राइट now आपकी लव लाइफ में एक टावर मोमेंट आया हुआ है। ये टावर मोमेंट एक चैलेंज हो सकता है, एक ऑब्स्टिकल हो सकता है, एक नया ट्रिगर हो सकता है, जिसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। अब इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे, ये आपका कॉल है पूरे तरीके से। कितना आपकी, बिकॉज ये टावर मोमेंट क्या है, किस तरह का है, ये आपको पता है आपकी लाइफ में। किसी के लिए वर्क एरिया में होता है, किसी के लिए हो, मैक्सिमम तो यहाँ पे वर्क ही है, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो ये मुझे बता रहा है कि जो मेन चैलेंजेस आए हुए हैं आपकी लाइफ में, वो आपके वर्क और स्टडी में ही आए आए हुए हैं। हो सकता है कि आपको जॉब नहीं मिल पा रही है, हो सकता है कि आप, आपको कोई नया कोर्स करना पड़ सकता है, हो सकता है कि आपको अपने आ, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करना पड़ सकता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पहले करनी पड़ेंगी, तभी जाके आपका ये टावर मोमेंट ख़त्म होगा, या फिर ये कह लीजिए मेन रुकावट ख़त्म होगी आपको जस्टिस मिलने तक। ठीक है, क्योंकि जस्टिस के नीचे ही टावर कार्ड है और ये टावर कार्ड जब तक ख़त्म नहीं होता जस्टिस नहीं मिल सकता आपको। डिवाइन आपको अपनी कोई जजमेंट, कोई जस्टिस नहीं देंगे जब जब तक कि आप अपने सारे काम ख़त्म नहीं कर लेते हो। जब तक आप अपने काम ख़त्म नहीं करोगे, आपके पार्टनर मजबूर हैं कि वो आपका कप रिसीव करें, आपका प्यार रिसीव करें, क्योंकि शायद ये भी वेट कर रहे हैं कि कब आप पूरे तरीके से अवेकन हैं, अवेकन हो जाएं और फिर आप इस इसके पास आएं, या फिर ये खुद ही आपके पास आ जाएंगे। सिचुएशन को समझने की कोशिश करो, पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। बस आपको अपनी ज़िंदगी में क्या बेटर स्टेप लेने हैं ये आपको सोचना है, क्योंकि देखो एक्शन आपको लेना पड़ेगा, एक्शन आपको लेना पड़ेगा। विदाउट एनी एक्शन आप कोई चेंज नहीं लेकर आ पाओगे अपनी लाइफ में, और आपका जो ये जो डिले है, अननेसेसरी डिले बढ़ता ही जाएगा आपकी लाइफ में। इस डिले को ख़त्म करने के लिए आपको कुछ काम करने पड़ेंगे। डिवाइन आपको वेट करा रहे हैं, इसके पीछे रीज़न हो सकता है गाइज। इस रीज़न को समझिए, आपके बहुत सारे काम हैं जो आपको पूरे करने हैं। आपको क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में आना है। अगर आपकी लाइफ में, लव लाइफ में कोई थर्ड पार्टी भी है यहाँ पर, तो इतना अपना माइंड स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। फिलहाल देखो, कोई आ, अगर आपके पार्टनर किसी और के साथ हैं या अगर वो अपने काम में बिजी हैं, तो आपको खुद को इतना स्ट्रांग बनाना पड़ेगा कि अभी इस पर्सन ने आपको कोई कमिटमेंट नहीं दी है, आप आपसे बंधे हुए नहीं है ये पर, ये पर्सन, ये इंडिपेंडेंट है, फ्री हैं, तो ये अपनी लाइफ में कुछ भी कर सकते हैं। अगर आपको इसे पाना है तो आपको अपने एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। अगर आप चाहते हो कि ये पर्टिकुलर पर्सन आपकी ज़िंदगी में आ जाए, आप, आप इसके साथ अपनी ज़िंदगी जियो, तो आप, आप अपने काम कीजिए पूरे। अगर ये जोड़ी बनाई है डिवाइन ने तो ये अपने आप आपके पास आ जाएंगे। तब तक के लिए अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को ठीक कीजिए, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कीजिए अपने वर्क एरिया में। ये आपके लिए अभी मेन चैलेंजेस हैं। अगर ये आपने क्लियर कर लिए तो आपकी लाइफ में ये जो डिले है या फिर ये जो टावर कार्ड, ये टावर मोमेंट जो आप फेस कर रहे हैं, ये सब खत्म हो जाने हैं आपकी लव लाइफ में।
और आपको जस्टिस भी मिल जाएगा। ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ। तो आपको अभी एक्शन लेने की ज़रूरत है, हाथ पे हाथ धरने की, बैठने की ज़रूरत नहीं है। एक्शन लीजिए, क्या आप कर सकते हैं खुद के career के लिए, खुद के लिए, खुद की लव लाइफ को ठीक करने के लिए, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी अभी। अब वेट नहीं करना है आपको और डिले नहीं करना है, जल्दी जल्दी अपने प्रोसेस में आगे बढ़िए और चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी आपके लिए। काम करोगे तो होगा ना, नहीं करोगे आराम से बैठोगे, रोओगे, परेशान होगे तो किसी के साथ कुछ नहीं होने वाला है। या अथॉरिटी, देखो हो सकता है कि आपको ये अथॉरिटी की पोजीशन ही हासिल करनी है तभी ये टावर कार्ड खत्म होगा। मेन चैलेंज आपके वर्क में ही आया हुआ है गाइस। या होप, अगर आप अपना ये वर्क ठीक कर लेते हैं, अपनी स्किल्स इम्प्रूव कर लेते हैं तो सन आने के चांसेस हैं। ये डार्कनेस खत्म हो जाएगी आपकी लव लाइफ से, बिल्कुल खत्म हो जाएगी। ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं। पावर, पावरफुल सोल बनना पड़ेगा, खुद को अवेकन करना पड़ेगा। और आपको पता है एक अवेकन सोल कितने सारी हार्डशिप से गुजर कर आगे बढ़ती है। तो वही चीज़ है, अभी आप प्रोसेस में ही दिख रहे हो, अभी आपकी हीलिंग पूरी तरीके से हुई नहीं है, हुई नहीं है आपकी हीलिंग अभी पूरी तरीके से। देखो मेजर अरकाना से कार्ड्स आ रहे हैं गाइस सारे, आपको मेजर चेंजेस लेकर आने की ज़रूरत है। आपके सारे सपने पूरे हो जाएंगे। सन और स्टार कार्ड आ गया, ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी आ गया, एक डिवाइन कनेक्शन यहाँ पर आ गया है। यस, आपके सारी खुशियाँ, सारे सपने पूरे हो जाएंगे। और पता है ये जो वेट डिवाइन आपको करा रहे हैं ना, या वेट, क्योंकि देखो डिवाइन के हाथ में तो सब कुछ है, वो चाहे तो एक मिरेकल कर दें आपकी लाइफ में, सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन उससे होगा क्या, आपकी सोल अवेकन भी नहीं हो पाएगी और जो काम आप, जो पर्पस यहाँ लेकर आए हो वो पूरा नहीं होगा। तो डिवाइन आपको वेट करा रहे हैं क्योंकि इसमें आप ही की भलाइयाँ हैं, आप ही का जो पर्सनैलिटी है वो एनहांस होगा, आप एक पावरफुल सोल बनेंगे, आप दुनिया के लिए कुछ कर पाएंगे और आपका जो रिश्ता है ना उसमें रिस्पेक्ट बनी रहेगी आप दोनों की एक दूसरे के लिए। क्योंकि एक इंसान सिर्फ घर पर बैठा है, कुछ नहीं कर रहा, उसकी कोई रिस्पेक्ट नहीं होती। लेकिन अगर आपका एक नाम है, एक औहदा है, तो हर कोई आपके रिस्पेक्ट करेगा, आपके पार्टनर की नज़रों में आपकी रिस्पेक्ट बढ़ेगी। ये चीज़ें हैं यहाँ पर। तो ये वेट अगर हो रहा है तो आप अपने काम पूरे कर लीजिए इसमें जितना हो सके जल्दी जल्दी। ये फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स जो भी आए हुए हैं इनको आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तभी आपके पार्टनर के ट्रू कलर्स भी आपके सामने आएंगे, वो क्या सोचते हैं आपके लिए वो बताएंगे आपको, ठीक है। और आपकी लाइफ में बिल्कुल स्पीड में आ जाएंगे, बिल्कुल स्पीड में आ जाएंगे। और उससे पहले आपको ये चाहिए, ठीक है, enough food, enough water, enough cloth, ठीक है, मटेरियल हार्वेस्ट। अगर इतना आप करते हैं तो गाइज हर चीज़ ठीक हो रही है आपकी लाइफ में।
एक एम्प्रेस बनी है। देखो यहाँ पे एम्परर भी हैं। ये ऑब्स्टिकल्स जो भी हैं इनको फेस कर लो, थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ रहा है, लेकिन एट दी एंड आपकी मैरिज आपके पार्टनर से ही हो रही है। ठीक है, ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ। पेशेंस आया है आपकी लाइफ में, लेकिन देखो आप दोनों एक दूसरे के लिए बिल्कुल कंपैटिबल हैं। ऐसा ना हो जाए कि ये पर्सन तो एम्परर बन जाए लेकिन आप एम्प्रेस ना बन पाएँ, तो फिर दिक्कत हो जाएगी, कंपैटिबिलिटी नहीं रहेगी। इसीलिए अगर ये आगे बढ़ रहे हैं तो आपको भी आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको भी अपने सारे काम पूरे करने पड़ेंगे, तभी ना ये सन आपकी लाइफ में आएगा, खुशियाँ आपकी लाइफ में आएगी, अबंडेंस आपकी लाइफ में आएगी, और जो भी आप मांग रहे हो वो आपको मिलेगा, क्योंकि आप उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको आपका रिवॉर्ड भी मिलेगा। डिवाइन आपके साथ जस्टिस करेंगे, डिवाइन आपको वो सब चीज़ें देंगे जो आप मांग रहे हैं, अगर आप उन चीज़ों के लिए वर्थ ही हैं। ओके, हर, हर एक चीज़ आपको मिलेगी, हर एक चीज़। Let's see आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, एक बार ये भी देख लेते हैं। डिवाइन ने तो हमें guidance बता दिया है कि किस तरीके से आप अपनी लव लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हो। या इनर पीस, देखो इस पर्सन को चाहिए पीस। इस पर्सन को कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं चाहिए जहां से इसकी लाइफ में थोड़ी बहुत भी परेशानियां आए। इसको चाहिए इनर पीस, कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं, कुछ नहीं। ये आपके, ये इसको पता है कि ये आपके डिवाइन मैस्कुलिन है। इस पर्सन को ये फीलिंग आती है, ये सोचते हैं इस तरीके से। एंड we have creativity, ये चाहते हैं कि आप काफ़ी क्रिएटिव पर्सन बने, अपनी लाइफ में चीज़ों को हासिल करें, क्योंकि ये भी ऐसा ही सोचते हैं, बिल्कुल सोचते हैं ये पर्सन भी ऐसा ही। डेटिंग, ये चाहते हैं कि आपको डेट करें, लेकिन ये पहले इसको, जब तक इसके पास इनर पीस नहीं होगा तब तक ये आपको डेट नहीं करेंगे। ये चीज़ भी दिख रही है। The gardener, देखो ये तो मेहनत कर रहा है पर्सन, ये पर्सन बहुत मेहनत कर रहे हैं अपनी लाइफ में इस कनेक्शन को ठीक करने के लिए। इसको एक पीसफुल लाइफ चाहिए, इसीलिए पर्सन मेहनत कर रहे हैं। लेकिन ये पर्सन आते हुए भी दिख रहे हैं आपके पास, क्योंकि आप भी तो मेहनत करोगे ना। और देखो क्या निकल कर आया, divine feminine, divine feminine and divine masculine, और वहां से भी एम्परर और एम्प्रेस थे। तो यस, आप दोनों का कनेक्शन ही तो फेटेड है, लेकिन डिवाइन क्यों वेट पर डाल रहे हैं? ताकि आप दोनों अपने अपने लाइफ पर्पस समझ सकें, आप दोनों अपनी अपनी लाइफ में जो अचीवमेंट्स हासिल करनी है वो कर सकें, तभी आप दोनों एक दूसरे को डेट भी करोगे इसी के बाद, और अपनी लाइफ में आराम से अपनी ज़िंदगी भी जियोगे। तो गाइस, प्रॉब्लम वाली कोई बात नहीं है, आप, आपके टास्क हैं, आप पूरे कर लीजिए, अपनी अचीवमेंट्स हासिल कर लीजिए। भगवान ने अगर आपको टफ जर्नी दी है या आपकी लव लाइफ बहुत टफ है, तो वो आप पर बिलीव करते हैं कि जो चैलेंजेस आपकी लाइफ में आएंगे आप उन्हें पूरा कर लेंगे। तो इसीलिए अपनी लाइफ में जितना हो सके अपनी लाइफ को इम्प्रूव कीजिए, बेटर बनाने की कोशिश कीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपकी लाइफ में, don't worry guys. और मेरे पास आप सभी के लिए एक सरप्राइज़ है। मैंने देखो न्यू डेक एक और ऑर्डर किया है, टी लीफ फॉर्चून कार्ड्स। ये बहुत ही पावरफुल कार्ड्स हैं, तो यहाँ से आपके लिए मैं guidance लूँगी अभी। ओके, देखते हैं यहाँ से आपको डिवाइन क्या बताएंगे। बहुत ही प्यारे कार्ड हैं।
लेट्स सी यहाँ से आपको डिवाइन क्या बताएंगे, क्या कहेंगे आपकी लव लाइफ के लिए। मैं तीन कार्ड्स लूंगी आपके लिए। ओके, देख लेते हैं क्या है इन कार्ड्स का मीनिंग। लेट्स सी क्या मीनिंग है इनका। हॉर्स, शॉर्ट जर्नी। हो सकता है गाइस जल्दी ही जो आपके प्लान्स हैं और जो भी आप, uh, आपके जो विशेज़ हैं या जो भी आपके टारगेट्स हैं, आप बहुत जल्दी उनको पूरा कर लोगे, क्योंकि ये शॉर्ट जर्नी है आपके लिए। आप जल्दी ही इसको पूरा कर लोगे। जो भी टारगेट्स वगैरह आपके बचे हैं ना, वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगे। शायद आपको इसीलिए वेट पे रखा हुआ है डिवाइन ने। Dog far away, a distance friend friend is thinking of you. Okay, अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में हैं तो आपके पार्टनर या आपके जो फ्रेंड हैं वो आपके बारे में सोच रहे हैं। ये सोच रहे हैं आपके लिए जल्दी ही हो सकता है शॉर्ट जर्नी, सारी चीज़ें आपकी जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाएं। बेट, टेक केयर, आपको ध्यान रखना पड़ेगा गाइस, यहाँ पर बेट का कार्ड है। Enemies are working against you, because enemies जो हैं आपके, वो आपके अगेंस्ट वर्क कर रहे हैं, कुछ ना कुछ वो भी स्ट्रेटजी बना रहे हैं जिससे कि आपके काम में अड़चने आए, ऑब्स्टिकल्स आए और आप अपने काम को, काम को करने में क-, मतलब डिले फेस करें। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, आपको टेक केयर रखना पड़ेगा खुद का, और आपको जल्द से जल्द अपने टारगेट्स अचीव कर लीजिए, देन आपकी लव लाइफ बहुत हद तक क्लियर और बहुत हद तक सॉल्व हो जाएगी और जो भी आप मांग रहे हो वो आपको मिल जाएगा। Okay guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।